नमस्ते, आप सभी जानते हैं कि 5 जन्वरी को माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जब पंजाब में एक कारिक्रम में गए थे, उस दिन हम सब ने देखा कि उनके सुरक्षा में सेंध लगी थी, उनके सुरक्षा के साथ खिलवाड हुआ था, और उस सुरक्षा के खिलवाड के लिए कोई जिम्मेदार था, तो वो पंजाब की सरकार थी, आप सभी जानते हैं कि मीडिया के माध्यम से भी हमने देखा कि प्रधानमंत्री जब पंजाब में कारिक्रम के ले गए थे, तो लगभग 20 मिन्टों के लिए एक फ्लाइ ओवर के उपर, उनका जो क अटलरी फाइरिंग रेंज में ये फ्लाइ ओवर मौजूद था, प्रधानमंत्री की गाड़ी मौजूद थी, ड्रोन्स के बारे में भी आपने सुना होगा, कि ड्रोन्स आजकल बॉडर से भेजे जाते हैं, पाकिस्तान द्वारा भेजे जाते हैं, जम्मू कश्मीर में भ देखा है और खास करके पंजाब में किस प्रकार से पाकिस्तान ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रही है, ये भी हमने देखा है, प्रधानमंत्री जी का काफिला, प्रधानमंत्री जी की गाड़ी पाकिस्तान से महच 10 किलो मीटर दूर ड्रोन के पकड़ में भी थी, कोई भी एक्स पास अनेको घर थे, बहुत सारी बिल्डिंग्स थी, कई पेड थे और कई ऐसे स्थान थे जिन पर स्नाइपर अर्थात बंदूक धारी व्यक्ती अराम से अपने आपको छुपा सकता था, कहने का तातपर यह है कि प्रधान मंत्री जी का जो वाहन था और खुद प्रधान मंत्री खत्रे के घेरे में थे, खत्रे के निकट थे, जब भी देश के प्रधान मंत्री किसी भी राज्य में जाते हैं, किसी भी प्रदेश में जाते हैं, तो एक प्रोटोकॉल होता है, उनको receive करने वहाँ के चीफ सेकरेटरी अर्थात मुख्य सचेव आते हैं उनको receive करने के लिए उस राज्य के उस प्रदेश के डी जी पी डारेक्टर जनरल पुलीस आते हैं मगर पांच जन्वरी को जब प्रधान मंतरीशी नरेंद्र मोदी पंजाब पहुँचे तीनो नदारत थे आश्चरी की बात है यह coincidence हो सकता है क्या कि एक ही साथ तीनो मुख्य लोग प्रसाशन के तीनो pillars एक साथ मौजूद नहीं होना is it just a coincidence और a conspiracy यह आप सोच के देखिएगा प्रधान मंतरी का जो काफिला है उस काफिले में Chief Secretary मुख्य सचिव और DGP Director General of Police दोनों के लिए earmarked गाडियां मौजूद थी अर्थात जिन गाडियों में इन महानुभावों को बैठना था वो गाडियां मौजूद थी किन्तों आपको जानके आश्चरी होगा वो गाडियां खाड़ी थी उनमें ना मुख्य सचिव थे और ना ही DGP मौजूद थे ऐसा क्यूं मुख्य मंतरी चन्नी साहब ने बाद में कहा कि वो किसी कोविड पेशन्ट के संपर्क में आये थे उनके किसी मित्र को कोविड हो गया था और इस कारण से उन्होंने उचिच समझा कि वो चूंकि एक्स्पोज हो चुके हैं वो बाहर ना आए और प्रधान मंतरी या उनके काफिले को एक्स्पोज ना करें ये तो समझ में आता है किन्तु शाम होते होते चन्नी साहब प्रेस कॉन्फरेंस को एड्रेस कर रहे थे हजारों के भीड में मौझूद थे कहीं न कहीं ये बात हजम नहीं होती है और तो और चन्नी साहब रिसीव करने नहीं आए किन्तु चन्नी साहब फोन पे तो उपलब्द हो सकते थी आपको जानके हैरत होगी कि जब ये सारा प्रकल्प हो रहा था ये प्रकरण हो रही थी जब प्रधान मंत्री जी के सुरक्षा के साथ खिलवाड हो रहा था उस समय चन्नी साहब को कई बार मुख्यमंत्री जी को कई बार फोन के माध्यम से उनसे संपर्क स्थापित करने की कोशिश की गई किन्तु एक बार भी मुख्यमंत्री महोदय अपने फोन पर नहीं आए he was not available on the phone ठीक है कोविट के कारणा बाहर नहीं आए ये तो समझ में आता है किन्तु कोविट के कारणा फोन पे नहीं आए ये बात हजम नहीं होती है मुख्यमंत्री नदारत मुख्यसचीव नदारत डीजीपी नदारत और देश के प्रधान मंत्री की सुरक्षा में सेंद ये कुछ बहुत महत्वपून सवाल छोड़ते हैं देश के निवासियों के मन में और भारतवाशियों के हरदय में आपको यह भी जानके बड़ा विचित्र लगेगा कि चन्नी साहब ने पहली बार जब कैमरे को फेस किया प्रदान मंत्री जी के सुरक्षा घेरे के सेंध के पस्चात तो उन्होंने कहा ये जो सुरक्षा चूक हुआ है ये कुदरती सुरक्षा चूक है वैसे मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कुद्रती सुरक्षा चूक क्या होता है मगर आप सबने ध्यान से सुना होगा कि उन्होंने उस समय ये कन्फेस किया चन्नी सहाब ने माना कि सुरक्षा घेरे में कही न कहीं चूक हुई है और उसका कारण कुद्रती है, नाचुरूल है मगर आश्चेर्य तब होता है जब कुछ घंटों के पस्चाथ चन्नी सहाब यूटर्न करते हैं और वही मुख्यमंत्री जो कुद्रती सुरक्षा चूक कह रहे थे कहना आरंब कर देते हैं कि कोई सुरक्षा चूक नहीं हुआ है दोनों बाते तो सच नहीं हो सकती है और तो और चन्नी सहाब ने यह भी क्या कहा है हमने मीडिया के माध्यम से देखा कि इस पूरे प्रकल्प का मैंने ब्रीफ बना करके प्रियंका वाडरा जी को बताया है आखिर यह बात समझ में नहीं आती है कि चन्नी सहाब एक सिटिंग मुख्य मंत्री है और इस पूरे प्रदान मंत्री के सुरक्षा में जो सेंद है यह गंभीर मसला है एक समवेदन शील और सेंसिटिव मसला है उस विशय को अगर ब्रीफ करना ही था तो उन्होंने ब्रीफ प्रियंका वाडरा को किया जो कि किसी कॉंस्टिटूशन या समवेदनिक पद में नहीं यह बात भी हजम नहीं होती है आखिरकार एक सवाल उठता है कि जो प्रदर्शनकारी थे जिन्होंने 20 मिंटों तक क्योंकि 20 मिंटों के पश्चात प्रधान मंत्री जी का काफिला वापस आता है जिन्होंने 20 मिंटों तक प्रधान मंत्री जी के काफिले को फ्लाई ओवर के ऊपर रोक के रखा आखिरकार इन प्रदर्शनकारियों को कैसे मालूम पड़ा कि प्रधानमंत्री इस रूट में आने वाले है जो प्रसाइस रूट जिसको अंग्रेजी में कहते हैं प्रसाइस रूट How did those protesters learn about the precise route of the Prime Minister सटीक राज जिस रस्ते पे प्रधानमंत्री आने वाले होते हैं वो गुपत रखा जाता है वो किसी को बताया नहीं जाता है It is not disclosed किन्तु दुखद विशय है आश्चिर जनक विशय है चिंता जनक विशय है आप सोच के देखिए प्रधानमंत्री सटीक रूप से किस समय किस सड़क पर चल रहे हैं ये प्रधर्शनकारियों को पहले से पता था वह भी एक short time period के अंदर एक बहुत कम समय के अंदर ये खबर प्रधर्शनकारियों तक पहुँचती है और वो पूरी विवस्था के साथ सड़क पर उतर जाते है ये कैसे हो सकता है जबकि इस विशय में केवल डीजीपी को पता था क्योंकि SPG के डाइरेक्टर और डीजीपी के बीच सघन चर्चा हुई थी फोन के माध्यम से और ये निरने लिया गया था कि सड़क रूट से अब प्रधानमंत्री को जाना पड़ेगा क्योंकि वेदर अच्छी नहीं है मौसम ठीक नहीं है तो सड़क के रूट से प्रदानमंत्री जाएंगे ये विशय और किस सड़क के रूट से जाएंगे ये केबल DGP को पता था उसके बाद ये प्रोटेस्टर्स कैसे जानगे कि प्रदानमंत्री किस रूट से जाने वाले हैं ये भी समझने वाली बात है दूसरा प्रशन उठता है जो आज आम जनता पूछ रही है कि आखिरकार ये जो पंजाब पुलीस ये जिस सेंद के लिए जिम्मेदार थी सुरक्षा चूप के लिए जिम्मेदार थी क्या उसकी एक मिली भगत है कॉनाइवन्स है या फिर ये एक कैरलेसनेस या लापरवाही या जिम्मेदारी मिली भगत क्या है ये तो आप भी जान सकते होंगे कि आखिरकार ये बहुत गंभीर मसला है और हमने भी टीवी के माद्धियम से देखा कि ये जो पुलीस थी ये प्रदर्शन कारियों के साथ चाय पी रही थी ये मीडिया ने भी दिखाया लोगों ने व रक्षा में तैनात हो वो प्रदर्शन कारियों के साथ चाय पी रही हो ऐसा तो नहीं हो सकता है प्रदर्शन कारियों के साथ बैठ कर हसी ठाके लगाना चाय पीना ये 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 विशय कुछ हजम नहीं हुआ दूसरा है कि पुलीस के एटिट्यूड को आप अगर फ्लाइ रुप नजर आ रही है लचर रुप से नजर आ रही है बिल्कुल कैरलेस तरीके से मूव कर रही है वो ना तो वहाँ जो जाम लगा हुआ है उसे हटाने की कोशिश कर रही है ना उन गाड़ीवानों को हटने के लिए कह रही है जो प्रदानमंतरी के रहा पे आये हुए है ना ही उनको कोई दिशा का पता है, ना उनके पास कोई दिशा निर्देश है, और ऐसा लगता है जैसे वो कुछ करना नहीं चाहते हैं, अकर्मन्य बनके वो खड़े नजर आते हैं, और SPG को देखिए, तैनात है, चुस्त है, दुरुस्त है, प्रधान मंत्री जी को चारो तर और पुलीस के बॉडी लैंग्विज में, ये जो आकास पाताल का फरक है, यह भी दिखता है, इसलिए ये सवाल उठता है, कि आखिरह से कैसे हो सकता है, कि पुलिस बिलकुल लचर हो, प्रधर्शनकालियों के साथ चाई पी रही हो, पहले से प्रधर्शनकारी वहां पहु वो कह रहे थे कि लैप्स हुआ है सेक्योरिटी में, उसके बाद जो यूटर्न हुआ, कि किसी प्रकार से सेक्योरिटी लैप्स नहीं हुआ है, एक बात तो समझ में नहीं आता है, मुक्यमंत्री साहब बड़े आदर के साथ हम पूछना चाहते हैं, अगर किसी प्रकार का से सेक्योरिटी लैप्स नहीं हुआ, किसी प्रकार से कोई गलती नहीं हुई, तो आखिरकार जो SSP फिरोजपूर के हैं, उनको क्यों सस्पेंड किया गया, उनको क्यों निलंबित किया गया, एक प्रशन सब के मन में उठ रहा है और ये हमें बहुत दुखी करता है, अंदर से सरकार के मंत्री हैं, वो भी ये सवाल पूछ रहे हैं, कि आखिरकार प्रधान मंत्री का जो ये हेलिकॉप्टर है, वो तो All-weather हेलिकॉप्टर था, वो तो किसी भी वेदर में उड़ सकता है, तो प्रधान मंत्री जी ने रोड-ट रूट क्यों चुना और वो आपने प्रथम CDS आदर्निय विपिन रावजी को खोया है। ऐसे ही एक हेलिकॉप्टर दुर्गटना में जब मौसम खराब था। जब जोखिमों को उठाते हुए हमारे वीर जवान उसी हेलिकॉप्टर में उड़ गये तो हमने उसका नतीजा देखा है। आखिर ये Congress सवाल क्यों पूछ रही है कि All-weather हेलिकॉप्टर है और प्रधान मंतरी को हेलिकॉप्टर में ही जाना चाहिए था। इसके पीछे का मंसूबा क्या है इसका उत्तर भी Congress को देना चाहिए। कई लोग ये भी कह रहे हैं Congress के नेता और खास करके जो नरेंद्र मोधी कि प्रती और हिंदुस्तान के प्रती नफरत रखते हैं, बस बीस ही मिनट तो था, बीस मिनट के लिए प्रदान मंत्री क्या एक जाम में नहीं प्रस सकते हैं, बीस मिनट में क्या हो जाएगा, दो मिनट, केवल दो मिनट चाहिए होता है अन्होनी को घटित होने के लिए, किस किसी ड्रोन को आने के लिए, किसी आटलरी को आने के लिए, किसी स्नाइपर के लिए दो मिनिट काफी होता है, हिंदुस्तान ने अपने प्रदान मंत्रियों को खोया है, सुरक्षा चूक के कारण अपने प्रदान मंत्रियों को खोया है, ये एक बेफिक्री से, कैरलेस्निस से भरा हुआ सवाल है कि 20 मिनिट में क्या हो जाएगा एक और बात कही जाती है कांगरेस के नेता प्रवक्ता ये भी कह रहे हैं कुछ हुआ तो नहीं मुख्यमंत्री तक ये कह रहे हैं किसी ने पत्थर तो नहीं मारा किसी ने गोली तो नहीं चलाई किसी ने बम तो नहीं फोड कि 20 मिन्टों तक सुरक्षा चूक की बावजूत प्रधान मंत्री बिना किसी खरोज के वहां से निकल करा गए इसका अर्थ ये नहीं है कि कुछ होने के पश्चाती हम डिबेट और डिसकॉशन करें कि इस प्रकार से भविश्य में इस प्रकार की अनुहोनी ना हो इसलिए एक सब विश्यों पे चर्चा करता है आज ऐसे ही नहीं हो रहा है कई नेता जो भारती जनता पार्टी के नहीं है कई पूर्व डीजीपी बड़े पुलीस अधिकारी कई प्रसाशनिक अधिकारी जो बीजेपी से कोई वास्ता नहीं रखते हमारे आइडिलोजी के नहीं है उन आम जनता सुरक्षित कैसे रह सकता और तो और देश के सर्वोच न्यायले सुप्रीम कोट ने इस पूरे विशय को गंभीरता से सुना है अब भी सुन रही है गंभीरता से लिया है और पंजाब सरकार ने जो दिखावे के लिए एक कमीटी का गठन किया था उस कमीटी तक क को रद कर दिया है सुप्रीम कोट ने सुप्रीम कोट इस देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा को लेकर किस प्रकार की गंभीरता होनी चाहिए उसे समझ रही है एक बात आज मैं पूछना चाहता हूँ कॉंग्रेस की जो यह एटिट्यूड है हेट मोदी मोदी से घ्रणा मोदी जी से नफरत आखिर क्यों मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं उनके सुरक्षा के चूप को लेकर इस प्रकार की घिनोनी बाते करना उनके प्रती इस प्रकार के नफरत को दरसाना आखिर क्यों मोदी जी ने क्या भीगाड़ा है क्या भीगाड़ा है मोधी जी ने मोधी जी ने देश में भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए ना खाऊंगा ना खाने दूँगा इससे देश का क्या भीगाड़ा है मोधी जी ने परिवारवाद की राजनीती को समाप्त कर दिया इससे क्या बिगड़ गया देश का, कुछ नहीं बिगड़ा देश का मोधी जी ने कश्मीर में अनुच्छे 370 को समाप्त करके कश्मीर को देश के मुख्यधारा से जोड़ने का काम किया है महिलाओं को उनका अधिकार दिलाया दलितों को उनका अधिकार दिलाया क्या उसके कारण आप मोदी जी से नफरत करेंगे मोदी जी ने अयोध्या में और कासी में हमारी आस्था को समवेधानिक रूप से स्थापित किया है राम मंदिर के लिए 500 वर्षों से हम लड़ रहे थे कि आज समवेधानिक रूप से कोट के माध्यम से न्याय पूरुन तरीके से भव्यराम मंदिर का निर्माण हो रहा है इस कारण आप मोदी जी से नफरत करेंगे और उनके सुरक्षा में चूप करेंगे मोदी जी से आप इसलिए नफरत करेंगे क्योंकि मोदी जी गरीबों के लिए काम कर रहे हैं कुछ पांच छे ऐसे महत्वपून मित्स जिसको अंग्रेजी में मित्स कहते हैं जो जूट और अपवाद फिलाने की कोशिश हो रही है इस पूरे प्रकरण को लेकर उन्हें भी तोड़ना अवश्यक है मैं उन मित्स के बारे में भी बात करूँगा और उन अपवादों को भी अभी ध्वस्त करूँगा अपवाद नमबर एक मित्स नमबर एक जो मित्स नमबर एक है वो है पंजाब सरकार और पुलीस को रोड रूट के बीसे में पहले से सूचना नहीं थी उनको प्रधानमंत्री रोड रूट से जाएंगी यह पता नहीं था और इस कारण से यह चूक होई गलत बिलकुल गलत है ASL जिसका अर्थ है Advanced Security Liaison एक और दो जैनवरी को फर्स्ट और सेकेंड जैनवरी को जो पंजाब की प्रसाशन है और जो SPG है दोनों ने मिलकर ASL किया था अर्थाथ Advanced Security Liaison करके रोड रूट के contingency plan के विशय में discuss कर लिया था कि अगर मौसम खराब रहेगा प्रदान मंत्री को रोड रूट से जाना होगा तो किस रोड रूट से जाएंगे किस प्रकार जाएंगे और वहां किस प्रकार सुरक्षा की विवस्ता करनी है यह सब कुछ पहले से discuss हो चुका पंजाब के प्रसाशन के साथ पंजाब के पुलीस के साथ और तो और इस पूरे एसल को लेकर चार जनवरी को अर्थात प्रदान मंत्री जी के आने से ठीक एक दिन पहले रोड रिहरसल तक हो चुका था अर्थात भटिंडा से लेकर फिरोजपूर्ट का सफर जो जिस प्रदान मंत्री जी ने अपने रूट को बदल दिया और इस कारण से अफरात अफरी मच गई और इस कारण से ये चूक हुआ है गरत बात है जब प्रदान मंत्री पंजाब पहुचे खराब मौसम के कारण जब हेलिकॉटर टेक ओफ नहीं कर पाई और ये निर्धारित किया गया ये निश्चित किया गया कि प्रदान मंत्री अब रोड रूट से जाएंगे ये पूरा विशय डीजीपी राज्य के डिरेक्टर जनरल अफ पुलीस के साथ साजा किया गया उनके साथ ये डिसकस किया गया और जब डीजीपी महोदय ने क्लियरंस दिया उसके पश्चात ही प्रदान मंत्री उस रूट पे आगे बढ़ते हैं तो ये कहना ति अचानक प्लान चेंज हुआ ये गरत बात है डीजीपी को इसकी इंफॉर्मेशन थी स्पीजी और डीजीपी ने बात किया था और तो और जो भटिंडा के एससपी हैं जो पाइलेट गाड़ी चलती है उसको लीड करने का काम एससपी भटिंडा कर रहे थे अर्थात ये गरत बात ह कि ये सब कुछ सड़न हुआ क्योंकि राहा दिखाने का काम पंजाब पुलीस ही खुद कर रही थी तो ये कहना कि अचानक रहा वदल गया ये गरत बात हैं तीसरा मित जो जूट फैलाया जा रहा है कि जो पंजाब की पुलीस थी जो पंजाब की प्रसाशन थी वो प्रधा बात है क्योंकि जो internal communications है पंजाब पुलीस की अगर आप उन internal communications को देखेंगे तो आप पाएंगे कि पंजाब पुलीस ने आपस में बातचीत की है कि प्रधान मंत्री के उपर खत्रा हो सकता है इसलिए traffic diversion plan वो भी पंजाब पुलीस ने तयार किया था पंजाब पुलीस ने ये भी बात किया है कि ऐसा भी संभव है कि कुछ जगहों पर अगर प्रधान मंत्री रोड से जाए तो protesters भी आ सकते हैं तो किस प्रकार से वैसे situation को deal करना है उस पर भी internal communication पे पंजाब पुलीस ने बात किया हुआ है ये सब कुछ बात चीत उनकी internal documentation दिखाती है किन्तु धरातल पे जब ये सारी बातों को होना था तब चूक हो जाती है तब ये सब कुछ नहीं होता है तो ये कहीं न कहीं जो मित फैलाया जा रहा है जो जूट फैलाया जा रहा है कि प्रधान मंत्री के उपर किस प्रकार के खत्रे थे इस से पंजाब पुलीस अभिन्न थी वो जानती नहीं थी ये गलत है वो जानती थी मगर उन्होंने कुछ किया नहीं चौथा मित या चौथी जूटी बात जो फैलाई जा रही है इस पूरे प्रकरण में कि प्रधान मंत्री को बचाने का काम केवल और केवल स्पी जी का है पंजाब पुलीस का इसमें कोई रोल नहीं है सरासर गलत और यहां मैं तो कागज का भी सहारा लूँगा और पढ़क दृत होते हैं नियम लिखे जाते हैं उस ब्लू बुक के क्या नियम है मैं पढ़के सुनाता हूँ चैप्टर वन रूल नमबर वन मतलब जो प्रधान मंत्री की सुरक्षा का जो ओवरॉल चार्ज है उसके लिए कोई जिम्मेदार है तो पंजाब पुलीस और पंजाब की सरकार पंजाब का प्रसाशन था प्रक्सिमेट बॉडी सेक्योरिटी के लिए एकदम पास की सेक्योरिटी के लिए स्पीजी जिम्मेदार थे और स्पीजी वो कर रही थी वो हमने फोटो और वीडियो के माध्यम से देखा है चैप्टर वन रूल नमबर टू स्टेट्स क्या बताती है वो प्रक्सिमेट के सेक्योरिटी और सेक्योरिटी के लिए कोई भी प्रावधान करने है तो वो स्टेट की पुलीस राज्य की पुलीस करेगी SPG नहीं करेगी उन चैप्टर वन रूल नमबर फाइव ये क्या बताती है इंप्लिमेंटेशन अफ दिस रूल्स विल बी रिस्पॉनसिबिलिटी औफ दे डी जी पी ऑफ दे स्टेट जो डिरेक्टर जनरल अफ पुलीस है उनकी ये जिम्मेदारी है कि ये जो रूल्स हैं उनको ग्राउंड पे लागू कराएं और अपनी पुलीस से लागू कराएं ये जिम्मेदारी डी जी पी की है पुलीस भी चुकी डी जी पी भी चुकी चुके और इसी के कारण से प्रधान मंत्री जी के सुरक्षा में सेंद हुआ है जो अंतिम मित है फिफ्ट मित जो पाँचवा जूटी बात यहां पहलाई गई है वो है कि पंजाब पुलीस ने अच्छा काम किया है और पंजाब पुलीस ने प्रधान मंत्री जी की सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा है सरासर गलत आप खुझान के आश्चरी होगा कि अगर बाकी तो मैंने पूरा समझाया ही केवल कंट्रोल रूम पंजाब पुलीस का जो कंट्रोल रूम है वो कंट्रोल रूम ही केवल फोन करके जो पाइलिट गाड़ी थी उसको बता देती कि फलाने फ्लाइवर के उपर प्रदानमंत्री जी के रूट को डाइवर्ट कर दिया जाए यहां नहीं आने दिया जाए तो प्रदानमंत्री जी की गाड़ी उस फ्लाइवर के उपर 20 मिंटों तक नहीं फसी होती और वो एक खतरनाक स्थल पर जाके नहीं पहुंचते जहां कुछ भी हो सकता था मगर कि अकर्मन्यता में दिखी इन एक्टिव पुलीस चाई पी प्रदर्शनकारियों के साथ चाई पी टीवी पुलीस बॉडी लैंगुज देखे पुलीस की पुलीस कहीं तैनाती नजर नहीं आ रहे थी प्रदान मंत्री के आसपास जबकि आप सोची आप और हम अगर पुलीस म के उपर किसी प्रकार का कोई खत्रा न मन रहा है अगर पुलीस का जो विवार था वो हमने देखा पुलीस लचर नजर आ रही थी अकर्मन्य नजर आ रही थी बंधों में अंत में इतना ही कहना चाहूंगा देश के प्रधान मंत्री किसी पाटी के प्रधान मंत्री नहीं हो अपने देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा के प्रती, उनके वेलबीन के प्रती, कानून के प्रती, नियमों के प्रती अवगत नहीं रहेंगे उनके सुरक्षा के साथ खिलवाड करेंगे तो इस देश में एक आम जनता भी सुरक्षित नहीं कुछ विशय राजनीती से उपर होते हैं और कुछ विशय राश्टनीती के होते हैं धन्यवाद